मुझसे किसी ने पूछा कि ias की सैलरी कितनी होती है और ias बनने के बाद कौन-कौन से पद मिल सकते हैं, तो आज मैं वही बताने वाला हूं। तो देखो, जो upsc का एग्ज़ाम होता है, upsc एक आयोग है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग, यह एग्ज़ाम कराती है जो सिविल सर्विसेज होते हैं। तो इसमें ias, इसका मतलब होता है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, आईपीएस मतलब Indian police service, IFS Indian foreign service और आईआरएस इंडियन रेवेन्यू सर्विस और आईएफओएस मतलब इंडियन फॉरेस्ट सर्विस। ये जंगल के लिए रेवेन्यू डिपार्टमेंट, फॉरेन में जो काम करते हैं, आईपीएस पुलिस डिपार्टमेंट जो एसपी वगैरह बनते हैं, और ias जो कि सबसे ऊपर माना जाता है, ये भारतीय प्रशासनिक सेवा, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, इसमें जो डीएम मतलब जो कलेक्टर आप सुनते हो, डीएम कहते हो, वो लोग बनते हैं। तो आज मैं स्पेशली ias के बारे में ही आपको बताऊंगा, ठीक है, बाकी बाद में। तो आखिर कितनी हो सकती है सैलरी और कौन-कौन से पद मिल सकता है इन लोगों को, पहले समझ लो थोड़ा सा। जैसे इनको पहले ट्रेनिंग जो होगी, ट्रेनिंग के समय पे ही कुछ पद ऐसे होते हैं जैसे उप जिलाधिकारी का, जिसको एसडीएम एसडीओ भी बोलते हैं, कई सारी बातें होती हैं उसमें, उनका पद दिया जाता है। अपर जिलाधिकारी, एडीओ, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, ये रैंक वाइज पद मैंने लिखा है, ऐसे शुरू होता है इनका पद मिलना इन लोगों को। जिला अधिकारी जिसको डीएम में डीसी, जैसे डीएम डीएम कहते हैं, दरअसल वो होते हैं डीसी, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, जो सबसे बड़े अधिकारी जो कलेक्टर होते हैं, है ना। मंडलायुक्त जिसको कमिश्नर कहते हैं हम लोग, उप सचिव। अब सचिव में तो बहुत सारे पद मिलते हैं इन लोगों को, यहाँ तक तो ये सब छोटा पद माना जाता है, ये सब बड़े पद यहाँ से शुरू होते हैं और ये बहुत बड़े-बड़े पद होते हैं। जो मंत्रालय जितने सुनते, जितने मंत्री होते हैं, हर मंत्री हर मंत्रालय में एक सचिव होते हैं, तो यही लोग ias ही होते हैं, जो सारा करता धरता यही लोग करते हैं, है ना। मंत्री तो बहुत सारे देखते होंगे आप, जो ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं होते हैं, बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे नहीं होते हैं, तो उनका जो करता धरता पूरा देख, देखने का काम करते हैं, यही लोग करते हैं। तो इसमें कई सारे सचिव होते हैं। मंडलायुक्त के बाद इनकी शुरुआत होती है। कहते हैं कि मंडलायुक्त तो समझ लो छोटे पद हैं, फिर भी ये भी बहुत बड़े पद होते हैं। उसके बाद शुरू होते हैं और बड़े बड़े पद।
उप सचिव हो गए, संयुक्त सचिव जिसको joint secretary, deputy secretary, special secretary, फिर सेक्रेटरी, फिर सबसे बड़ा जो होता है राज्य में, किसी भी राज्य का सबसे बड़ा जो पद होता है भारतीय प्रशासनिक सेवा ias का, वो होता है चीफ सेक्रेटरी, मुख्य सचिव। सबसे बड़ा पद है ये किसी भी राज्य में। तो सेम इसी तरह से दोस्तों, जैसे ये तो मान लो किसी जिला में ड्यूटी लग गई, यहाँ तक मंडल आयुक्त मंडल में कमिश्नर बन जाते हैं। उसके बाद राज्य के बाद केंद्र शुरू होता है और केंद्र में भी सेम ऐसे ही होते हैं, उप सचिव होंगे, संयुक्त सचिव होंगे, ज्वाइंट सेक्रेटरी, स्पेशल सेक्रेटरी, बहुत सारे सेक्रेटरी उसमें भी होते हैं। जितने भी कैबिनेट मंत्री आप देखते हो केंद्र सरकार में, उनके भी सब सचिव होते हैं। तो वो इनसे भी बड़ा हो जाता है पद इनका हो जाता है वो कैबिनेट सेक्रेटरी बनना, मतलब केंद्र सरकार में सेक्रेटरी बनना एक अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है, है ना। बहुत सारे मंत्रालय होते हैं, देखते हो आप लोग, हर मंत्रालय में एक सेक्रेटरी होते हैं, सबसे बड़े वाले, छोटे वाले भी होते हैं, मतलब कई सारे होते हैं। तो फाइनली जो सबसे बड़ा एक ias अधिकारी, जो सबसे बड़ा पद होता है वो होता है कैबिनेट सेक्रेटरी ऑफ इंडिया। पूरे भारत का सबसे बड़ा जो कैबिनेट सेक्रेटरी होता है, प्रधान सचिव जिसको बोल सकते हो आप, सबसे बड़ा सचिव वही होता है, सबसे बड़ा अधिकारी देश का वही होता है। हालांकि बाद में मतलब यहाँ तक तो ऐसे ही जनरली प्रमोशन हो जाता है, लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए फिर जो जिसकी सरकार होती है उसके ऊपर डिपेंड होता है किसको हम सचिव बनाएंगे किसको नहीं बनाएंगे, ये भी उस पर होने लगता है फिर बाद में जाके, लेकिन ये सबसे बड़ा पद हो जाता है। अब बात आती है सैलरी की, पूछते हो सब लोग, तो बेसिक सैलरी जो मूल वेतन है वो तो छप्पन हज़ार सौ रुपये प्लस भत्ते भी मिलते हैं इनको। शुरुआत की बात कर रहा हूँ मैं, जैसी नौकरी मिलेगी तो कुल लगभग वेतन एक लाख इनको मिलने लगता है शुरुआत में ही। और कैबिनेट सेक्रेटरी जो मैंने बताया अभी, सबसे बड़ा पद जो बताया, वहाँ तक पहुँचते पहुँचते इनकी सैलरी हो जाती है ढाई लाख रुपए। ये तो हो गया इनकी सैलरी, सिर्फ सैलरी तो मान लो मैंने बताया कि छप्पन हज़ार सौ रुपये बेसिक है, प्लस भत्ते उत्ते जोड़ के एक लाख हो जाता है। सेम वैसे इनका भाई बढ़ता जाएगा ना सब कुछ, तो ढाई लाख हो जाता है। लेकिन इसके अलावा भी इनको बहुत सारी सुविधाएं दी जाती हैं, अन्य सुविधाएं, जैसे आवास मिलेगा। आवास में ऐसे छोटा मोटा नहीं, बंगला मिलता है बड़ा बड़ा, आप देखते हो ना जो कलेक्टर लोग, डीएम लोग होते हैं ज़िले में, कितने बड़े बड़े आवास में रहते हैं। सरकारी गाड़ी भी मिलती है इनको घूमने के लिए, पेट्रोल भी नहीं डलाना पड़ता, कितना भी महंगा हो जाए पेट्रोल डीजल फ़र्क नहीं पड़ता, मौत से घूमेंगे एसी में। सुरक्षा गार्ड भी लगे रहेंगे, बॉडी गार्ड भी आप देखा होगा। उसके बाद यात्रा भी बहुत सारा इनके लिए मुफ्त होता है, कहीं भी जाओ कहीं भी करो, है ना। बहुत सारी सुविधाएं इनको दी जाती हैं अलग से। स्टाफ अलग से मिलता है इनको, जैसे कुक उदाहरण के तौर पे खाना बनाने के लिए अलग मिल गया, साफ़ सफाई के लिए अलग मिल गया, ऐसे बहुत सारी चीज़ें इनकी स्टाफ भी मिलते हैं एक दो, जितने बड़े पद उतने ज़्यादा स्टाफ, उतनी ज़्यादा सुविधाएं बढ़ती जाती हैं इनकी। तो ये थी इसके बारे में जानकारी। तो वीडियो उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी अगर नॉलेज मिला तो लाइक करना, और अगर पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मैं आगे भी इस चैनल पर ऐसी वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। और मान लो मैं कंप्यूटर पढ़ाता हूँ वैसे तो, और एक मेरा दूसरा चैनल भी है Trickशाला जिसका नाम है, मैं मैथ्स भी पढ़ाता हूँ। तो अगर आप स्टूडेंट हो तो उसको भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो बस दोस्तों मिलते हैं ऐसी किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।